दिपिका पॉदुकोन और रनवीर सिंग ने लिया शौकिंग ने लिए शौकिंग फैसला फ्रेग्निंसी में मुंबई छोड माइके में शिव्ट हो रही है दिपिका जूनियर भवनानी से जुड़ा है दीप वीर के शौकिंग फैसले का कनेक्शन मुंबई में नहीं मायके में दिपिका देंगी अपने पहले बेबी को जन्म 39 फरवरी को दिपिका पदकोन और रनवीर सिंग ने अपनी प्रेगनिंसी की गुड निउस अपने तमाम चाहने वालों के साथ शेयर की थी वो दिन है और आज का दिन है दीपवीर के फैंस बेस सबरी से जूनियर भवनानी के आने का इंतिजार कर रहे हैं जहां एक तरफ दिपिका इन दिनों अपने सभी पेंडिंग वर्क्स को तेजी से निप्टाने में लगी है वहीं अब एक ऐसी खबर आ रही है जिसका सीधा सीधा कनेक्शन दिपिका की प्रिग्निंसी और उनकी बेवी डिलीवरी से जुड़ा है रिपोर्ट्स के मताबिक दिपिका अपने बेवी को मुंबई में जन्म नहीं देने वाली है खबरे हैं कि दिपिका ने अपने पहले बेवी को अपने माई के यानि के बिंगलूरू में जन्म देने का फैसला लिया है और इस फैसले में रनवीर और उनका परिवार भी दिपिका के साथ है ऐसा भी बताया जा रहा है कि दिपिका ने ये फैसला अपनी मॉम और सास की सलहा पर लिया है प्रेगनिंसी में दिपिका ने अपने माईके में जादा से जादा समय रिस्ट करने का फैसला लिया है बताया जा रहा है कि दिपिका अब जल्द ही काम से ब्रेक लेने वाली हैं। उनके सारे प्रोजेक्ट्स ओल्मोस्ट कम्प्लीट हो चुके हैं। ऐसी भी खबरे आ रही हैं कि दिपिका अपनी अपकमिंग फिल्म कल की 289880 का प्रमोशन भी नहीं करेंगी क्यूंकि वो खुद पल को पूरी तरह जीना चाहती हैं। साथ ही वो अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ के लिए भी काफी सचेत हो गई हैं। क्यूंकि उनका भी पहला ट्राइमिस्टर चल रहा है। वो जादा ट्रेवल भी नहीं कर रही हैं। बस अपने पेरेंट्स के घर जाती हैं। परस्ट ट्राइमिस्टर में हैं। उनकी डिलीवरी डेट सितंबर महीने की है। दिपिका और रनवीर के घर शादी के पांच साल बाद किलकारिया गूंजने वाली है। तो इस खास फेज में दिपिका को उनके डालिंग हजबन रनवीर का पूरा-पूरा सपोर्ट मिल रह है। दिपिका को हमेशा प्रिंसस ट्रीटमेंट देने वाले रनवीर अपनी बीवी के आराम और उनकी सेफटी का खूब खयाल रख रहे हैं। बीदे दिनों जब दिपिका और रनवीर एरपोर्ट पर स्पोर्ट हुए थे तब रनवीर उनका हाथ पकड़कर चलते नजर आये थे। वहीं अनन्तमबानी और राधिका मर्चंट के प्रिवेडिंग फंक्शन्स में शामिल होने के लिए दीप वीर जब जाम नगर पहुचे थे तब भीर रनवीर अपनी बीवी को भीर से बचाते दिखे थे।